आज यह मेरे पास एक Microtech का Old PCP आया है इस काईर वेबिनोटर का इसमें प्राब्लम क्या है आपको दिखाते हैं जिसे यहां पर हमने इसको सप्लाई दिया ऐसे ठीक अब यहां यह जो है जिस आन होना चाहिए रिले आन नहीं हुआ और इसको अगर हम ऐसे जो है आन करते हैं टच करते हैं तो रिले आप होना चाहिए यानि ऐसे open करने पर आन होगा और ऐसे करने पर आप होगा है यहां पर कोई भी function काम नहीं कर रहा है रिले का अब रिले ड्राइब क्यों नहीं हो रहा है यहां पर दिखा दें आपको सबसे easy तरीका है इससे पहचानने का जैसे यह नहीं आपकेराइब कोने क्यों है तो देखें यहां पर जैसे यह bichon ट्राइच रहा है तो इसका अगर देखेंगे तो यह collector है बीच वाला बेस है और यह सच्वांद है यह जो है ameater है तो ameater जो है इससे हो जाता है ठीक बीच वाला बेस हो गया जो micro controller से relate करेगा और यह हो गया collector अब collector का यहां रिले पर आना चाहिए देखिए यहां पर कोई भी continuity ने सो हो रहा है दोनों पर क्योंकि रिले का यह पॉइंट है अब देखिए रिले काम कैसे करता है सबसे पहले इसमें एक प्लस की सप्लाई आएगी जो कि डारेक्ट होगा निगेटिव इससे मिलेगा अब जैसे आपको रिले डारेक्ट देखना हो तो यहां से ऐसे टच करेंगे ऐसे इसे हमें आपर एक बार लगा कर दिखाते हैं कि ऐसे आप लगाए अब रिले को आन आप देखना हो डारेक्ट तो ऐसे यहां से जो है सप्लाई यहां पर देते हैं देखते हैं देखिए 11.80 ठीक है 80 यानि 11.80 बोल्ट यानि 12 बोल्ट यहां पर सोख रहा है अब यहां इसी डायवोट से होके ऐसे यह जो हमारा टोयल बोल्ट का है यहां से प्लस की supply out होके ऐसे होते हुए यहाँ पर आएगी और दोनों रिले का जो है जिसे एक एक point जो है प्लस प्लस हो जाएगा फिर यह दूसरा माइनस माइनस हो जाएगा यानि एक ही transistor से दोनों रिले आन और आफ होंगे अब देखिए यहाँ पर problem क्या है इसको हम दिखाते हैं इसे हटा देते हैं इसे continuity mode पर रखते हैं अब यहीं से collector पर लगाएंगे और देखिए ना यहाँ पर बीप दे रहा ना यहाँ पर अब इसके नीचे side में कर जाएंगा इसे देखिए नीचे वाले point पर बीप दे रहा है यानि यह double layer PCB है जैसा यहाँ पर देखिए यह जो रिले लगाया गया है तो यह रिले का जो है, यह point है यह बीच में जो है common है ठीक है यह pole है और यहाँ आना आपके लिए कोई लोला point है ठीक है कि यह निकाला गया है अब इसमें प्राब्लम क्या है निकालते समय कुछ देखि यह यहां भी सीघ्याथ box जर यहां पर देखिए इसके जो नीचे से यानि भॉटम से जो टॉपशायट में जाता है यहांपर इस होसे व्या वो चीजी यहां सेसे के रिले के साथ में चले आई यह ठीक है यह अभी यह जो है connection जो bottom से यानि नीचे से ऊपर जो आ रहा था track ओपन हो गया अभी यह निकालते समय ही जो है इसको ध्यान देना चाहिए क्योंकि जैसे इसमें है और इसमें है यानि यह रिले का जो है एक क्वायल वाला point है यह अब यहां पर यहां पर यहां पर यह problem create होगा क्योंकि इसके साथ जो नीचे से उपर की तरफ जो track आ रही है यह open दिखाएगा तो एक तो यहां पर यह problem issue करेगा जैसे इसमें हुआ है और एक यहां पर तो सबसे पहले हम आना आपके लिए यहां पर इसके जगे पर हम यहां पर शोल्डर डाल देते हैं यहां यहां पर इसके लिए iron को गरम करते हैं कि अब कि अब आए डारन करम होगया है है कि अब यहां पर हम क्योल सोल्डर यहां पर डाल देते हैं और सोल्डर जो है नीचे से उपर की तरफ यह कि जॉइंट हो जायाएगा कि ऐसे सोल्डर को फिला देंगे यहां पर कि अब है अब यह जो होल है नीचे से उपर की तरफ टेट बंड़ा है यह अब नीचे से उपर तक कितना जॉइंट हो जाएगा अब अब अभी देखते हैं कि इतना करके यहां पे लगाते हैं इस अभी भी यह आन आप नहीं हुआ कि इतना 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 कि इतन कि इसके लिए आपको भी बताते हैं कि यहां से एक वायर कनेक्ट करना पड़ेगा कि आप कि आप कि आप कर आप कर आप कर आप कर दो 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 अब ऐसे एक यहां पर कर देंगे और दूसरा यहां पर ऐसे डाल देंगे यहां पर अल्रेडी इन किया हुआ है वायर अचे प्लट लेंग और प्लट के इधर देखिए कि यह ऐसे यह ट्रैट है कि यह यह दोनों ओपन था यहां से यहां तक कि अब यहां पर दिखाते हैं कि यह जो है कि यह सप्लाइश से देंगे अब यहां पर देखिए यह जो मैं बता रहा था कि टाइश्टर को डारेक्ट यहां पर देखना है तो यह देखिए क्यूश्य लिए यहां पर इसका जो कोड है कि अब देखिए हम एमेटर और कलेक्टर अभी आण है इसलिए जो है यह आफ करते हैं अभी हो गया अब यहां से अन करते हैं अब इसके इसकर यह के लिए हो गया कि चेक कर सकते हैं बाद में रिले को अन्फर्म कर सकते हैं लेकिन निकालते समय एक बात का जरूर ध्यान रखें जितने भी इधर सब मल्टी लियर ट्रेक होते हैं उसमें तो निकालते समय बहुत जरूरी है इस चीज को देखना कि जो इसका होल होता है जहां पे पैटता है रिले रिले या और भी कोई भी कंपोनेंट है यहां पे बहुत सारे ऐसे ट्रेक देखेंगे जो नीचे से उपर की तरफ आये हैं अ अब यह अगर लियर ब्रेक हो जाए या इसी के साथ ट्रेक के साथ ओपन हो जाए यहां से छोड़ दे डिस्कनेक्ट हो जाए तो ऊपर वह चीजें यह डिस्कनेक्ट हो जाता है ट्रेक तो यह पूरा इसका सरकिट कंप्लेट नहीं होता तो जिससे यह पूरा काम भी नहीं